Hello friends, welcome back to Edu Hub. Edu Hub channel के अंदर आपका स्वागत है फ्रेंड्स। आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स वो है राजस्थान की चित्रकला। आज हम राजस्थान की चित्रकला के बारे में एंड टू एंड डिस्कशन करेंगे फ्रेंड्स। राजस्थान की चित्रकला को हम डिटेल में एनालाइज करेंगे, ठीक है। उसके बाद जब ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तब हम इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं फ्रेंड्स उनको हम देखेंगे, जो भी क्वेश्चंस पिछले एग्जाम में आए हुए हैं और जो अपकमिंग एग्जाम में आने के चांसेस हैं उन सबको, ठीक है फ्रेंड्स। होता क्या है कि इस ये जो टॉपिक है राजस्थान की चित्रकला, ये एक आर्ट एंड कल्चर है, राजस्थान के आर्ट एंड कल्चर का एक पार्ट है और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जितने भी एग्जाम आप देखोगे उसमें से राजस्थान की चित्रकला में से जो भी क्वेश्चंस जरूर जरूर आए हैं, ठीक है। राजस्थान की चित्रकला को पढ़ने के लिए पहले हमें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में जानना पड़ेगा। वो ये है राजस्थान की चित्रकला के लिए फैक्ट, इसका जो उद्भव है वो कैसे हुआ। राजस्थान की चित्रकला का जो उद्भव है वो गुजरात शैली से हुआ है, ठीक है, पंद्रहवीं सदी में हुआ है। राजस्थान की जो चित्रकला है उसका जो सर्वप्रथम वर्गीकरण किसने किया है फ्रेंड्स, वो है डॉक्टर आनंद आनंद कुमार स्वामी ने किया है। कब किया है? नाइनटीन सिक्सटी में, सिक्सटीन में किया है। राजस्थानी चित्रकला को इन्होंने राजपूत चित्रशैली कहा है। किसने? डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने। आनंद कुमार स्वामी जिन्होंने 1916 के अंदर राजस्थान की चित्रकला का पूरा व्याख्यान किया है, पूरा वर्गीकरण किया है। इन्होंने राजस्थान की चित्रकला के बारे में पूरा एंड टू एंड अध्ययन किया है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने ये चीज़ बताई है, तो हम उन्हीं के अध्ययन को पढ़ते हैं, ठीक है। तो राजस्थान की जो चित्रकला के लिए फैक्ट क्या है, उन्होंने बताया है कि जो इसका उद्भव है वो गुजरात शैली से हुआ है। राजस्थान की चित्रकला में आपको गुजरात शैली की जो झलकियां हैं वो देखने को मिलेगी और ये पंद्रहवीं सदी के अंदर अंदर हुआ है। राजस्थानी जो चित्रकला है उसका सर्वप्रथम वर्गीकरण किसने किया है? डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने किया है, उन नाइनटीन सिक्सटीन के अंदर किया है। और राजस्थानी चित्रकला को इन्होंने जो है राजपूती चित्रशैली कहा है। फिर आते हैं एन सी मेहता। एन सी मेहता ने क्या किया, क्या कहा कि जो राजस्थानी चित्रकला है उसको हिंदू चित्रशैली का नाम दिया है। एन सी मेहता ने जो राजस्थानी चित्रकला को हिंदू चित्रशैली का नाम दिया है। क्लियर। नेक्स्ट क्या है, राजस्थानी चित्रकला का विकास कैसे हुआ, कैसे कैसे ये विकास हुआ। देखो फ्रेंड्स, मैं आपको ये चीज़ और बताना चाहूँगा, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट कि जैसे हम राजस्थान की चित्रकला के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमें ये देखना पड़ेगा कि इसका विकास कैसे हुआ है, ठीक है, पहली ये बात। दूसरा, राजस्थान की चित्रकला को हमने चार अलग-अलग शैलियों में बांटा है, तभी हम इस चीज़ को पढ़ पाएंगे। चार शैली कौन-कौन सी है? मेवाड़ शैली, मारवाड़ शैली, ढूंढाड़ शैली और हाड़ौती शैली, ठीक है। इन चार शैलियों के अंदर हमने डिवाइड किया है। कौन-कौन सी, एक बार वापस से देखते हैं। मेवाड़ शैली, मारवाड़ शैली, हाड़ौती शैली और ढूंढाड़ शैली। इन चारों चारों शैलियों को हम एक एक करके डिटेल में एनालाइज करेंगे। और जो क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में वो कैसे आते हैं फ्रेंड्स, वो आपको ऐसे पूछा जाएगा कि ढूंढाड़ शैली जैसे हमने एक पकड़ लिया तो ढूंढाड़ शैली के अंदर जो इंपॉर्टेंट कलाकार है वो कौन है, ठीक है, जो इनके इंपॉर्टेंट कलाकार है उनको हमें याद रखना पड़ेगा। फिर जो है ढूंढाड़ शैली की विशेषताएं क्या-क्या है वो हमें देखनी पड़ेगी। फिर हमें देखना पड़ेगा कि ढूंढाड़ शैली के जो बने हुए चित्र हैं वो किस टाइप के बने हुए होते हैं। तो अगर हम किसी भी शैली के बारे में पढ़ेंगे तो हम उसका एंड टू एंड डिस्कशन करके देखेंगे यहाँ पे, और यही एग्जाम ओरिएंटेड पूरा है। एग्जाम में भी यही क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको कि कौन कलाकार रहा, उसका डेवलपमेंट कैसे हुआ और किसके शासन में ये जो शैली है वो स्वर्ण काल में रहा। स्वर्ण काल का मतलब किसके काल में ये शैली पनपी, फली फूली, स्वतंत्र हुई, वो चीज़ हमें देखना बहुत ज़रूरी है। यही क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आएंगे, ठीक है। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। जैसे राजस्थान की चित्रकला का विकास कैसे हुआ, तो हम देखते हैं कि राजस्थान की जो चित्रकला है इसका शुरुआत मेवाड़ में, कहाँ पे? मेवाड़ में पंद्रहवीं सदी में अपभ्रंश शैली से हुआ। कौन सी शैली से? अपभ्रंश शैली से। गुजरात और मेवाड़ की शैली मिलकर अपभ्रंश हुई और उसके बाद ये मेवाड़ में पंद्रहवीं सदी में ये स्टार्ट हुई, ठीक है। राजस्थान में चित्रकला कब आई? पंद्रहवीं सदी में आई और अपभ्रंश शैली है ये, और उससे ये स्टार्ट हुआ राजस्थान के अंदर। राजस्थान में ताड़पत्र पर चित्रित प्रथम ग्रंथ जो था, ये देखो, ये प्रथम ग्रंथ का नाम है क्या? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। श्रावक प्रति प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी ये ग्रंथ है। ये राजस्थान का ताड़पत्र में चित्रित प्रथम ग्रंथ है जिसका निर्माण किसने कराया था? कमलचंद द्वारा रचा गया है। किसने? कमलचंद द्वारा। इस चित्रण को 1260 में गुहिल वंशीय रावल तेज सिंह के समय चित्रित किया गया था, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखने वाली बात है कि राजस्थान में ताड़पत्र पर जो चित्रित ग्रंथ है वो कौन सा है फ्रेंड्स? वो है श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। और ये किसने लिखा है? ये ये किसने, किसके द्वारा रचित किया गया है? कमल चंद्र द्वारा रचित है। और किसके शासनकाल में? गुहिल वंश जो थे, गुहिल वंशीय रावल तेज सिंह के शासनकाल में ये चित्रित है। क्लियर हो गया फ्रेंड्स? अब आपको राजस्थान में चित्रकला का जो विशुद्ध काल था वो तो था पंद्रहवीं से सोलहवीं सदी के अंदर, और जो इसका स्वर्ण काल है वो है सत्तर सत्रह सत्रहवीं और अठारहवीं सदी जो है इसका स्वर्ण काल है। किसका? राजस्थान की चित्रकला का स्वर्ण काल कौन सा है? सत्रहवीं और अठारहवीं सदी। राजस्थान चित्रकला का विशुद्ध काल कौन सा है? पंद्रहवीं और सोलहवीं सदी। क्लियर है फ्रेंड्स? तो इस पेज को हम एक बार देख लेते हैं दोबारा से, इसका रिव्यू कर लेते हैं। इसमें हमने क्या क्या पढ़ा? इसमें हमने ये पढ़ा है कि राजस्थान की चित्रकला का जो उद्भव है वो गुजरात शैली से है, ठीक है, और पंद्रहवीं सदी के अंदर है। राजस्थानी चित्रकला का सर्वप्रथम वर्गीकरण जो है, जिसको सबने सबसे पहले बांटा है या जिसको सबसे पहले बताया है, वो कौन है? डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी जी है, जिन्होंने सबसे पहले ये कार्य किया। कब किया था? 1916 के अंदर किया है, 1916 1916 के अंदर ये काम किया गया है। और आनंद कुमार स्वामी ने राजस्थानी चित्रकला को राजपूत चित्रशैली कहा है। क्या कहा है? राजपूत चित्रशैली कहा है। फिर हम बात करते हैं एनसी मेहता की। तो एनसी, दो नाम आपके माइंड में फिट हो जाना चाहिए अगर आप राजस्थान की चित्रकला के बारे में पढ़ रहे हो तो एक है आनंद कुमार स्वामी और दूसरे हैं एन सी मेहता। आनंद कुमार स्वामी ने ही सर्वप्रथम इनका वर्गीकरण किया है, उन्होंने ही सबसे पहले हमें इस चित्रकला के बारे में बताया है। ठीक है, उन्होंने जो इस चित्रकला को, राजस्थान की जो चित्रकला है उसका नाम दिया है राजपूत चित्र शैली। ठीक है, ये क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है पेपर के अंदर कि राजस्थान चित्रकला को राजपूत शैली किसने कहा, तो आपका आंसर होना चाहिए डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने कहा। फिर आती है बात एन सी मेहता की। एन सी मेहता ने राजस्थानी चित्रकला को हिंदू शैली या हिंदू चित्र शैली कहा है। हिंदू चित्र शैली, हिंदू चित्र शैली कहने वाले कौन थे? एन सी मेहता। और राजपूत चित्र शैली कहने वाले कौन थे? डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी जी थे। क्लियर है फ्रेंड्स? अब हम देखते हैं इसका विकास कैसे हुआ है। राजस्थान में जो चित्रकला का विकास है वो उसकी जो शुरुआत है वो मेवाड़ में हुई है। कहाँ पे हुई है फ्रेंड? मेवाड़ के अंदर हुई है। और ये पंद्रहवीं सदी में अपभ्रंश शैली है, पंद्रहवीं सदी में हुई और ये अपभ्रंश शैली है। ठीक है, राजस्थान का जो प्रथम ताड़पत्र पर, किस पे? ताड़पत्र पर चित्रित जो ग्रंथ है वो कौन सा है? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चुन्नी। श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चुन्नी जो ग्रंथ है वो सबसे पहला ग्रंथ है, ताड़पत्र पर चित्रित किया गया था। और ये कब किया गया है? ये 1260 में गुहिल वंशीय रावल तेज सिंह के समय चित्रित किया गया है। और ये श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चुन्नी किसने रचित, किसके द्वारा रचित है? कमल चंद द्वारा रचित है। ये चीज तो आप एकदम अपने माइंड में फिट कर लो, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता ही आता है कि जो राजस्थान का प्रथम चित्र है वो ताड़पत्र पर चित्रित श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चुन्नी कमल चंद द्वारा चित्रित है। ठीक है, और इसका चित्रण जो है वो 1260 में गुहिल वंशीय रावल तेज सिंह के समय चित्रित हुआ है। क्लियर? फिर आपसे ये भी पूछा जाएगा कि जो राजस्थान में चित्रकला का जो स्वर्ण काल है वो कौन सा है, तो आपको एक ही चीज ध्यान रखनी है, सत्रहवीं और अठारहवीं सदी जो है वो राजस्थान की चित्रकला का स्वर्ण काल रहा है। कौन सी सदी? सत्रहवीं और अठारहवीं सदी जो है राजस्थान की चित्रकला का स्वर्ण काल रहा है। ठीक है, मेरे को नहीं लगता अब इसमें आपको कुछ भी डाउट होगा फ्रेंड्स, ये एकदम क्लियर हो गया होगा अब आपको। अब हम आगे चलते हैं। राजस्थान के प्रारंभिक भित्ति चित्रण, जो राजस्थान में पहले के जो चित्र होते थे वो भित्ति चित्र होते थे, वो कहाँ कहाँ मिले हैं? तो वो मिले हमें कोटा जिले के आलनिया व दर्रा, दर्रा में, आलनिया गांव व दर्रा में, कोटा के, कोटा के आलनिया गांव और दर्रा के अंदर हमें मिले हैं। आहड़, बैराठ तथा दर भरतपुर के शैलाचार्यों में आदि मानव द्वारा, ये किसके द्वारा उकेरे गए हैं? आदि मानव द्वारा उकेरे गए रेखांकन व चित्र प्रारंभिक चित्रण के उदाहरण मिले हैं, जिन्हें अकारद चित्र भी कहा गया है।
ये बहुत पुराने और प्रारंभिक भित्ति चित्र हैं। किसके? राजस्थान के ये प्रारंभिक भित्ति चित्र हैं, उनके बारे में हम देख रहे हैं। तो सबसे पहले हम ये कोटा जिले के आलनिया गांव और दर्रा के अंदर मिले हैं, आहड़ उदयपुर में मिले हैं, बैराठ में मिले हैं और दर भरतपुर के अंदर मिले हैं। ठीक है, शैलाश्रयों मतलब पत्थरों के ऊपर आदि मानव द्वारा उकेरे गए, पत्थरों पर आदि मानव द्वारा उकेरे गए रेखांकित व चित्र, रेखांकित व चित्र मिले हैं। प्रारंभिक चित्र के उदाहरण है ये। ये जो सबसे पहले हमें चित्र मिले हैं राजस्थान में, उनके ये उदाहरण हैं। इनको अकारद चित्र कहा जाता था। ठीक है, इन चित्रों को अकारद चित्र कहा जाता था। ये किसके द्वारा बनाया गया है? ये आदि मानवों द्वारा बनाया गया है। और किस पे बनाया गया है? पत्थरों पर बनाया गया था। कहाँ पे मिला है? कोटा के आलनिया और दर्रा गांव में, आहड़ में, बैराठ में और दर भरतपुर के अंदर मिले हैं। इन चित्रों को अकारद चित्र कहा गया है। क्या कहा है? अकारद चित्र कहा गया है। क्लियर। अब हम राजस्थान में शैली के बारे में पढ़ रहे हैं। राजस्थान की शैली में नारी चित्रण अधिक है। ठीक है फ्रेंड्स, राजस्थान की जो शैली है उसमें आपको नारी के चित्र बहुत ज़्यादा मिलेंगे। ठीक है, नारी के सौंदर्य, उनके अलंकारों, उपनामों के सहारे चित्रित किया गया है। जो भी चित्र मिले हैं हमें सबसे पहले राजस्थान में, वो नारी के चित्र मिले हैं। वो नारी के सौंदर्य, नारी के अलंकारों और नारी को डिफाइन करते हुए, मतलब ये जो चित्र हैं ये कि ये नारी के सौंदर्य को डिफाइन कर रहे हैं, नारी के सौंदर्य का वर्णन कर रहे हैं, ऐसे चित्र हमें मिले हैं। कहाँ ये ऐसे चित्र हमें सबसे पहले मिले हैं। या राजस्थान की जो चित्रकला की शैली है उसमें ये विशेषताएं हैं, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है और ये सभी चीज़ें मिले हैं हमें। राजस्थान शैली में प्रकाश व छाया का कम उपयोग किया गया है। प्रकाश का और छाया का जो है वो कम उपयोग है। मानव आकृतियों का कद अलग-अलग रहा है। ठीक है, जो मानव की आकृतियां मिली हैं हमें चित्र के अंदर, अंदर राजस्थान शैली के अंदर, उनके जो कद हैं वो अलग-अलग मिले हैं। यह शैली शुद्ध भारतीय है। क्या है? शुद्ध भारतीय शैली है। सामाजिक जीवन की झांकी दिखाई देती है। इस शैली के अंदर हमें सामाजिक जीवन, जो राजस्थान है वो समा-, सामाजिक जीवन को व्यक्त करता है, इसलिए इसमें सामाजिक जीवन की हमें झांकी मिली है। ठीक है, इस शैली में जो प्रकृति का मानवीकरण दिखाया गया है, प्रकृति का मानवीकरण का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, कि इस, इस शैली में हमें प्रकृति के साथ में मानवता का भी दृश्य देखने को मिलता है। ठीक है, राजस्थान चित्र शैली के आरंभिक चित्र भित्ति चित्र थे। जो सबसे पहले के चित्र थे वो भित्ति चित्र थे। लाल पीले रंगों का प्रयोग किया गया है और मोर पक्षी को प्रत्येक शैली में दर्शाया गया है। जो अलग-अलग शैली है उन सभी शैलियों के अंदर हमें मोर जो है वो जरूर दिखेगा। ठीक है, सुनहरी रंगों का भी प्रयोग किया गया है। सुनहरी रंगे जो होते हैं, गोल्डन कलर जो होते हैं, उनका भी प्रयोग किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक बार हम इसको वापस से देखते हैं कि राजस्थान की जो प्रारंभिक भित्ति चित्रण है वो हमें कहाँ मिले हैं? वो हमें कोटा के आलनिया गांव और दर्रा गांव के अंदर, आहड़ के अंदर, बैराट के अंदर और दर भरतपुर के अंदर मिले हैं, ठीक है। ये जो चित्र मिले हैं भित्ति चित्र, ये आदि मानवों द्वारा उकेरे गए थे। किसके द्वारा उकेरे गए हैं? ये आदि मानवों द्वारा उकेरे गए चित्र हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया फ्रेंड्स। अब आपको, अब आपको, अब हम पढ़ रहे हैं कि राजस्थान की जो चित्रकला है उसकी क्या विशेषताएं रही है। राजस्थान की जो चित्रकला है ना उसकी क्या विशेषताएं हैं। तो राजस्थान की जो चित्रकला है उसकी विशेषता ये है फ्रेंड्स कि जो, अ, इसमें नारी चित्र अधिक मिलेंगे आपको। राजस्थान की चित्रकला में आपको नारी के जो चित्र हैं वो अधिक मिलेंगे। नारी के सौंदर्य का पूरा वर्णन किया गया है। नारी के सौंदर्य, उनके अलंकारों, उनके अलंकार मतलब उनके गहनों का वर्णन किया गया है, ठीक है। नारी सौंदर्यता का पूरा वर्णन मिलेगा आपको इसके अंदर, राजस्थान चित्र शैली के अंदर, ठीक है। और राजस्थान चित्र शैली में जो है प्रकाश और किसका छाया का जो कम प्रयोग किया गया है। मानव आकृतियों का कद अलग-अलग रहा है, ठीक है। मानव की जो आकृति है उनका अलग-अलग कद रहा है, अलग-अलग साइज के जो मानव थे वो उनके बारे में बताया गया है। यह शैली शुद्ध भारतीय शैली है, ठीक है। जो राजस्थान की शैली है फ्रेंड्स वो क्या है, शुद्ध भारतीय शैली है, मतलब ये प्योर भारत की शैली ही है, इसको शुद्ध भारतीय शैली आप कह सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। इस शैली में आपको जो है, अ, प्रकृति के साथ में मानवता को भी दिखाया गया है, प्रकृति का मानवीकरण भी दिखाया गया है, ठीक है। राजस्थान चित्र शैली के आरंभिक, अ, चित्र भित्ति चित्र थे जो अभी हमने पढ़ लिया है। लाल पीले रंगों का प्रयोग किया गया है। इनका जो प्र-, अ, प्रसि-, जो, अ, पक्षी है, प्रिय पक्षी वो मोर है। राजस्थान चित्र शैली में मोर को प्रिय पक्षी माना गया है और मोर को प्रत्येक शैली के अंदर दर्शाया गया है, ठीक है। और सुनहरी रंगों का प्रयोग भी किया गया है, जो गोल्डन कलर होता है उसका भी जो है प्रयोग किया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। क्लियर है ये इतना सब कुछ चीज़ें। उसके बाद हम आगे चलते हैं। राजस्थान की चित्रकला से रिलेटेड जो जो संस्थाएं हैं उनको हमें ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये क्वेश्चन आता है तो हमें इस चीज़ को, इसलिए मैंने यहाँ पे ये लिया है। राजस्थान की चित्रकला से रिलेटेड जो जो संस्थाएं हैं उनको हम यहाँ देख रहे हैं। पहला है जोधपुर। जोधपुर के अंदर कौन सी संस्था है? चितेरा और धोरा। चितेरा और धोरा ये जोधपुर के अंदर है, ये संस्था है। फिर जयपुर के अंदर संस्था की बात करें तो पैग, आयाम और कलावर्त। कौन कौन से हैं? पैग, आयाम और कलावर्त। भीलवाड़ा की बात करें तो वो है अंकन। और उदयपुर की हम बात करें तो तुलिका कलाकार परिषद, तुलिका कलाकार परिषद जो है वो है उदयपुर का, ठीक है। राजस्थान में जो चित्रकला की संस्थाएं हैं वो कौन-कौन सी है फ्रेंड्स? जैसे अगर हम जोधपुर की बात करें तो जोधपुर में है चितेरा और धोरा, जोधपुर में है चितेरा और धोरा। और जयपुर में है पैग, आयाम और कलावत, पैग, आयाम और कलावर्त। भीलवाड़ा की बात करें तो भीलवाड़ा के अंदर है अंकन। और उदयपुर की बात करें तो उदयपुर में तुलिका कलाकार परिषद, ठीक है फ्रेंड।
अब हम आगे चलते हैं राजस्थान की चित्रकला के संग्रहालय। राजस्थान की जो चित्रकला है उनको कहाँ पे संग्रहालय, उनके संग्रहालय कहाँ है, उनको कहाँ रखा गया है। तो राजस्थान की चित्रकला अगर आपको देखना है तो आप पोथी खाना जयपुर के अंदर है। पोथी खाना कहाँ पे है? जयपुर के अंदर है। पुस्तक प्रकाश कहाँ पे है? जोधपुर के अंदर है। अलवर संग्रहालय, इसका नाम से क्लियर है कि ये अलवर के अंदर है। आपको ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि जो राजस्थान की चित्रकला का जो संग्रहालय है पोथी खाना, ये पोथी खाना कौन से जिले में है? तो आपको बताना है ये जयपुर जिले में है। ठीक है, अगर आपको पूछा जाए पुस्तक प्रकाश चित्रकाल चित्रकला संग्रहालय कहाँ पे है तो आप क्या बताओगे? जोधपुर में है। अग-, अलवर संग्रहालय कहाँ पे है? अलवर में है। चित्रशाला कहाँ पे है? बूंदी में है। जैन भंडार कहाँ पे है? जैसलमेर में है। और माधो सिंह संग्रहालय कहाँ पे है? कोटा में है। माधो सिंह संग्रहालय कहाँ है? कोटा में है। सरस्वती भंडार कहाँ पे है? उदयपुर में है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस चीज़ को एक बार आप देख लो दोबारा से। राजस्थान की चित्रकला से रिलेटेड जो जो संग्रहालय है, जो जो म्यूजियम बने हुए हैं वो कहाँ पे है? पहला है पोथीखाना, वो है जयपुर के अंदर। दूसरा है पुस्तक प्रकाश, वो है जोधपुर के अंदर। तीसरा है अलवर संग्रहालय, वो है अलवर के अंदर। चौथा है चित्रशाला, वो है बूंदी के अंदर। नेक्स्ट है जैन भंडार, जैन भंडार जैसलमेर, जे से जे को कनेक्ट करोगे तो आपको याद हो जाएगा। जैन भंडार जैसलमेर के अंदर है। चित्रशाला बूंदी के अंदर है। माधो सिंह संग्रहालय कोटा के अंदर है। और सरस्वती भंडार जो है उदयपुर के। माधो सिंह कोटा के थे तो वैसे ही क्लियर हो जाएगा कि माधो सिंह संग्रहालय की बात करी जा रही है तो कोटा के अंदर है। और सरस्वती भंडार उदयपुर के अंदर है। जैन भंडार जैसलमेर में है। चित्रशाला भंडार जो है वो है बूंदी के अंदर है। और अलवर संग्रहालय अलवर में है। पुस्तक प्रकाश संग्रहालय जोधपुर में है। और पोथीखाना संग्रहालय जयपुर के अंदर है। ठीक है, क्लियर है फ्रेंड्स। अब हम चलते हैं राजस्थान की जो चित्रकला है उसको कितने स्कूलों में बांटा गया है और कौन-कौन से स्कूल हैं। तो राजस्थान की चित्रकला को हमने चार स्कूलों में डिवाइड किया है। कितने? चार स्कूलों में हमने इसको डिवाइड किया है। कौन-कौन से स्कूल हैं? मेवाड़ स्कूल, मारवाड़ स्कूल, ढूंढाड़ स्कूल और हाड़ौती स्कूल। कौन-कौन से हैं ये मैंने आपको स्टार्ट हुआ था जब वीडियो तभी बताया था कि हम इसको स्कूलों में डिवाइड करके ही पढ़ेंगे। अलग-अलग स्कूलों को हम एक एक करके डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो जो इसके स्कूल हैं राजस्थानी चित्रकला के वो कौन-कौन से हैं फ्रेंड्स? मेवाड़ स्कूल, मारवाड़ स्कूल, ढूंढाड़ स्कूल और हाड़ौती स्कूल। ठीक है, मेवाड़, मारवाड़, ढूंढाड़ और हाड़ौती, इन चारों स्कूलों के अंदर हमने इस जो चित्रकला शैली है हमारी उसको हमने डिवाइड कर रखा है। अब हम ये बात कर रहे हैं कि मेवाड़ शैली जो है उसके अंदर भी कौन-कौन से शैली है या उपशैली है या उसके कौन-कौन से स्कूल हैं। ठीक है, क्योंकि मेवाड़ शैली को पूरा पढ़ना बहुत डिफिकल्ट है, इसलिए हमने इसको भी अलग-अलग डिवाइड कर दिया है पार्ट के अंदर। तो अगर हम मेवाड़ स्कूल को जब हम पढ़ेंगे तब हम देखेंगे कि इसके अंदर उदयपुर चित्र शैली आएगा। मेवाड़ में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट, कौन-कौन से जिले हैं वो आपको वैसे ही क्लियर है, तो वो सारे आएंगे। जैसे उदयपुर चित्र शैली, नाथद्वारा शैली, देवगढ़ शैली, शाहपुरा शैली और चावंड शैली।
ये, ये आएंगे इसके अंदर। किसमें? मेवाड़ के अंदर कौन कौन से आएंगे? उदयपुर, नाथद्वारा, देवगढ़, उप देवगढ़ उपशैली, शाहपुरा और चावंड शैली। क्लियर। फिर हम बात करेंगे मारवाड़ की, तो मारवाड़ में कौन कौन सा आएगा? जोधपुर आएगा, बीकानेर आएगा, किशनगढ़ आएगा, अजमेर आएगा, नागौर आएगा, जैसलमेर आएगा। ठीक है, अगर हम मारवाड़ की बात करेंगे तो जोधपुर, बीकानेर, अजमेर, नागौर और जैसलमेर चित्र शैली को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फिर हम अगर ढूंढाड़ शैली की बात करते हैं, ढूंढाड़ स्कूल की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो इसमें आएगा आमेर, जयपुर। ढूंढाड़ जो है वो जयपुर वाला पूरा एरिया है, तो आमेर आएगा, जयपुर, अलवर, शेखावटी, उनियारा, शेखावटी, उनियारा। ठीक है, फिर हम हाड़ौती स्कूल की बात करेंगे फ्रेंड्स, तो इसमें बूंदी, कोटा, झालावाड़ चित्रशैली आएगी। बूंदी, कोटा, झालावाड़ मिलके जो है ये पूरा हाड़ौती क्षेत्र बनता है। तो इन्हीं तीनों चित्रशैली को हम इसके अंदर पढ़ेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो राजस्थान में चित्रकला जो है इसको हमने चार स्कूलों में डिवाइड किया है। ठीक है, चार स्कूल कौन कौन से हैं फ्रेंड्स? मेवाड़, मारवाड़, ढूंढाड़ और हाड़ौती। मेवाड़, मारवाड़, ढूंढाड़ और हाड़ौती। फिर आती है मेवाड़ की बात करते हैं, तो मेवाड़ के हम उदयपुर शैली को देखेंगे और नाथद्वारा शैली को देखेंगे। ठीक है, शाहपुरा शैली को देखेंगे, चावंड शैली को देखेंगे। तो मेवाड़ के अंदर हम इन शैलियों को देखेंगे। अगर हम मारवाड़ की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो मारवाड़ के अंदर हम जोधपुर, बीकानेर, अजमेर, नागौर और जैसलमेर को देखेंगे। अगर हम ढूंढाड़ की बात करेंगे तो ढूंढाड़ में हम आमेर, जयपुर, अलवर, शेखावटी, उनियारा को देखेंगे। हाड़ौती की बात करें तो बूंदी, कोटा और झालावाड़ चित्रशैली को देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर हो गए। अब हम क्या करेंगे, मेवाड़ के अंदर हम उदयपुर शैली के बारे में हम डिस्कस करेंगे पहले, और उदयपुर शैली की क्या-क्या विशेषताएं रही हैं, इनके चित्र कैसे बने हुए थे, इनके कलाकार कौन हैं, उदयपुर शैली का जो स्वर्ण काल है वो कब रहा, ये उदयपुर शैली कब स्टार्ट हुई, किसके शासन में स्टार्ट हुई, इन सबको हम एंड टू एंड डिस्कशन करेंगे। जैसे अगर अभी हम जैसे उदयपुर शैली पढ़ लेंगे तब आपको आइडिया हो जाएगा फ्रेंड्स कि आगे की जो शैली है उसको हम कैसे पढ़ेंगे। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं उदयपुर शैली। मेवाड़ शैली के जो प्रारंभिक चित्रों में गुजरात शैली का मिश्रण मिलता है। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो हमारी जो शैली है राजस्थान शैली, वो अपभ्रंश शैली है। इसका विकास पंद्रहवीं सदी में गुजरात शैली से हुआ था। ठीक है, तो मेवाड़ स्कूल के अंदर हम पढ़ रहे हैं पहले उदयपुर शैली। उदयपुर शैली में हमने क्या देखा कि मेवाड़ शैली के प्रारंभिक चित्रों में गुजरात शैली का चित्र जो मिश्रण मिलता है। मेवाड़ शैली में जब पहले जो चित्र बनते थे वो गुजरात शैली के उसमें मिश्रण, गुजरात शैली का अंश, गुजरात शैली की छाया या उसका जो मिश्रण हमें देखने को मिलता है।
उदयपुर शैली का जो प्रथम चित्रण था, देखो ये चीज़ ध्यान रखो, वो था श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चुन्नी। ये मैंने आपको पहले ही बताया था, श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चुन्नी ग्रंथ, जिसका चित्रांकन जो है वो 1260 के अंदर मेवाड़ के रावल तेज सिंह के काल में आहड़ में हुआ था। निर्माणकर्ता थे इसके कमलचंद, निर्माणकर्ता थे कमलचंद। इस शैली का जो दूसरा चित्र है वो है सुपास नहा परिमय। कौन सा है? सुपास नहा परिमय। और ये मोकल के शासनकाल में था। कब? मोकल के शासनकाल में। ठीक है, तो मेवाड़ शैली में हम अभी क्या पढ़ रहे हैं फ्रेंड्स? उदयपुर शैली को पढ़ रहे हैं। उदयपुर शैली में हमने क्या देखा कि मेवाड़ शैली के जो प्रारंभिक चित्र है वो उसमें गुजरात शैली की हमें छाया उस या गुजरात शैली का हमें मिश्रण देखने को मिलता है। मतलब अगर आप रिलेट करोगे मेवाड़ शैली को तो वो पहले जो है वो गुजरात शैली जैसी दिखती थी। उदयपुर शैली का जो प्रथम चित्रण है वो कौन सा है फ्रेंड्स? वो है श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चुन्नी, और ये ताड़पत्र पर निर्मित है। इसका निर्माण किसने किया था? इसका निर्माण कमल चंद ने किया था। और ये किसके शासनकाल में हुआ? ये मेवाड़ के रावल तेज सिंह के शासनकाल में हुआ था। ठीक है, 1260 के अंदर। अगर हम बात करें नेक्स्ट आगे की, तो इस शैली का जो दूसरा चित्र है वो है सुपास नाह परिमय। वो कौन सा है? सुपास नाह परिमय। ये नो, ये जो मोकल के शासनकाल में हुआ था। पहला वाला था रावल तेज सिंह के समय और दूसरा हुआ था जो महाराणा मोकल के समय। महाराणा मोकल ने समिधेश्वर मंदिर का भी निर्माण कराया था, जिसका पहला नाम त्रिभुवन राजा भोज ने रखा था और उसी मंदिर को पूर्ण निर्माण मोकल ने करा दिया था, इसलिए उस मंदिर का नाम जो है मोकल मंदिर पड़ गया था। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। ये मैं आपको इसलिए फैक्ट बता रहा हूँ क्योंकि अभी हमने मंदिर स्थापत्य कला, हमने दुर्गों के बारे में भी डिस्कस कर लिया है, उसके वीडियो भी जो है Rajasthan culture के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे फ्रेंड्स। तो वो चीज़ें इससे लिंक करके आप पढ़ोगे तो आपको ध्यान रहेगा, आपको याद रहेगा कि ये महाराणा मोकल कौन थे। ठीक है, फिर हम बात करते हैं आगे रागमाला, नसीरुद्दीन द्वारा चित्रित रागमाला जो है वो उदयपुर शैली का प्रसिद्ध चित्र है। और ये किसने बनाया है? ये नसीरुद्दीन द्वारा चित्रित है। किसने? नसीरुद्दीन के द्वारा ये जो चित्र है चित्रित है। कौन सा? रागमाला। उदयपुर शैली का जो विकास कैसे हुआ? महाराजा अमर सिंह से लेकर भीम सिंह तक रहा। उदयपुर जो शैली है उसका जो स्टार्ट कौन किया? महाराजा अमर सिंह से लेकर भीम सिंह तक रहा। और महाराणा जगत सिंह प्रथम का जो काल था वो मेवाड़ शैली का स्वर्ण काल माना जाता है। देखो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि हम एक एक शैली को डिस्कस करेंगे और उसमें हम ये देखेंगे कि ये जो शैली है वो किसके शासनकाल में स्वर्ण काल में रहा, इस शैली की क्या-क्या विशेषताएं हैं, इस शैली में हमें क्या-क्या मिला है। तो वैसे ही हम इसको देख रहे हैं। आप देखिए कि उदयपुर शैली का जो विकास है वो महाराणा अमर सिंह से लेकर भीम सिंह तक रहा, लेकिन महाराणा जगत सिंह फर्स्ट, जगत सिंह प्रथम का जो काल था वो मेवाड़ की शैली के लिए स्वर्ण काल माना जाता है। ठीक है, फिर हम बात करते हैं जगत सिंह फर्स्ट द्वारा राजमहल उदयपुर में चितुर चितेरों की ओबरी कहा जाता है। चितेरों की ओबरी कहा जाता है किसको? राजमहल उदयपुर में इन्होंने चितेरों की एक ओबरी बनाया। ठीक है, किसने? जगत सिंह फर्स्ट ने। अब जगत सिंह फर्स्ट ने क्यों बनाया? क्योंकि जगत सिंह फर्स्ट के शासनकाल को ही स्वर्ण काल कहा जाता है। स्वर्ण काल कहने का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, कि उस समय उस शासन में ही जो मेवाड़ चित्र शैली फूली पनपी थी या उस शैली को हमें जो है एक स्वतंत्र रूप मिला था, तो वो वो किसका काल होगा? वो स्वर्ण काल कहलाता है। तो वो मेवाड़ के लिए किसके काल पे था? वो जगत सिंह प्रथम के समय का था। जगत सिंह प्रथम के समय राजमहल उदयपुर में चित्तेरों की ओबरी बनाई गई थी। ठीक है, जो इस शैली की विशेषता है उदयपुर शैली की, वो क्या है? कोयल सारस पक्षी का चित्रण देखने को मिलता है। अगर आप उदयपुर शैली के चित्र की विशेषताएं पूछी जाए आपसे तो आप क्या बोलोगे? इसमें कोयल और सरस पक्षी जो है उसका चित्रण देखने को मिलता है। और एक और था कलीला और दमना। कलीला दमना नामक दो नायक इस शैली की विशेषताएं हैं। ये एक चित्रण चित्रित चित्र है कलीला और दमना। कलीला और दमना नामक दो नायक हैं। इन दो नायकों की शैली की विशेषताएं मिलती है। पंचतंत्र का अनुवाद है। कलीला और दमना क्या है? पंचतंत्र का एक अनुवाद है। और ये जो दो नायक है शैली की जो विशेषताएं वो हमें उदयपुर शैली में देखने को मिलती है। पुरुषों का चित्र कैसे होता था? तो इसमें पुरुषों की जो आकृति होती थी वो लंबी मूछ होती थी, छोटा कद होता था, गठीला शरीर होता था, सर सिर पर पगड़ी होती थी और कमर में पटका होता था। ठीक है, सिर में पगड़ी और कमर में क्या होता था? पटका होता था। तो ये किस शैली की विशेषताएं हैं? ये उदयपुर शैली के विशेषताएं हैं। उदयपुर शैली में जो पुरुष की आकृति होती थी वो कैसी होती थी फ्रेंड्स? लंबी मूछ होती थी, छोटा कद होता था इनका और गठीला शरीर होता था, सिर में पगड़ी होती थी और कमर में पटका होता था। ठीक है, एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, जो भी शैली आप जग हम देख रहे हैं, जैसे अगर हम अभी हम क्या पढ़ रहे हैं उदयपुर शैली के बारे में, तो उदयपुर शैली की विशेषताएं वही होगी जैसे वहाँ के लोग होते हैं। ठीक है, वहाँ के जो कलाकार हैं उन्हीं चीज़ों को बना सकते हैं जिन चीज़ों को उन्होंने देखा है या जिन चीज़ों के ऊपर उन्होंने अध्ययन किया है। ठीक है, ये क्लियर हो गया फ्रेंड्स कि जो यहाँ पे अगर पुरुषों की आकृति के बारे में पूछा जाए तो उनकी जो मूछें होती थी वो लंबी होती थी, उनका कद जो है वो कंपैरेटिवली छोटा होता था और गठीला शरीर होता था और सिर पर पगड़ी और कमर में पटका होता था। ठीक है, उसके बाद है स्त्री की आकृति कैसे होती थी। ये तो होगी पुरुष की आकृति, अब हम पढ़ रहे हैं स्त्री की आकृति। तो स्त्री की आकृति कैसे होती थी? गरुड़ जैसे नाक होते थे। कैसे? गरुड़ जैसे नाक, मीन व कमल के समान आंखें, बहुत ही सुंदर आंखें होती थी, गाल व गाल पर काला तिल होना होना होता था। और इनके जो कलाकार है वो कौन कौन है? साहिबदीन, मनोहर, कृपाराम, भैरूलाल, जीवा अमरा, उसके बाद कमलचंद्र और जगन्नाथ, कमलचंद्र और जगन्नाथ। ठीक है, तो अब हमने ये अभी पढ़ी है उदयपुर शैली। उदयपुर शैली में हमने क्या देखा, जो पुरुषों की आकृति होती थी वो कैसी होती थी, उनका कद तो छोटा होता था और उनकी मूछें होती थी लंबी और शरीर गठीला होता था और सिर पर ये पगड़ी बांधते थे और कमर में पटका बांधते थे। फिर हम बात कर रहे हैं स्त्री की आकृति, तो स्त्री की आकृति कैसे होती थी फ्रेंड्स, गरुड़ जैसी नाक होती थी, मीन व कमल के समान आँखें होती थी, गाल व का, गाल पर काला तिल होता था। और इनके जो कलाकार है वो कौन-कौन है, कलाकारों को नाम याद रखना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, तभी आपके क्वेश्चन सही हो सकते हैं। तो अगर हम बात करें अभी उदयपुर शैली के कलाकार, तो वो है साहिबदीन, मनोहर, करपाराम, भैरवपाल और जो है भैरवपाल, जीवा, अमरा, उसके बाद एक कमलचंद और जगन्नाथ। ये इसके जो है वो कलाकार हैं, किसके, उदयपुर शैली के। ठीक है फ्रेंड्स, साहिबदीन, मनोहर, करपाराम, भैरूपाल, जीवा और उमरा, अमरा। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे नाथ द्वारा शैली। नाथ द्वारा शैली है, इसका निर्माण उदयपुर और ब्रज शैली से हुआ है। नाथ द्वारा की जो शैली है फ्रेंड्स, उसका जो जो निर्माण है वो उदयपुर की जो शैली अभी हमने जो पढ़ी है उदयपुर और ब्रज शैली से हुआ है। इसे वल्लभ शैली भी कहा जा सकता है क्योंकि नाथ द्वारा के अंदर, नाथ द्वारा राजसमंद के अंदर है और राजसमंद में जो श्रीनाथ का मंदिर है वो वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है। ये मैंने आपको अभी संत संप्रदाय वाला जो चैप्टर पढ़ाया है उसके अंदर मैंने आपको क्लियर करके पढ़ाया है। वो वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है, वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख मंदिर भी है। इसलिए जो नाथ द्वारा शैली है वो जो उदयपुर और ब्रज शैली से निर्मित हुआ है, इसको आप वल्लभ शैली के नाम से भी जान सकते हैं। इसको पिछवाई चित्र शैली भी कहा जाता है। पिछवाइयाँ क्या होती है फ्रेंड्स, आपने देखा होगा श्री कृष्ण जी की पिछवाइयाँ, वो क्या होती है, जैसे श्री कृष्ण जी के एक पर्दा होता है, एक कप, एक पर्दे के ऊपर चित्र अंकित होना, उसको पिछवाइया कहा जाता है। ठीक है, तो ये पिछवाई चित्र शैली के नाम से भी जाना जाता है। शैली का जो उद्गम है वो महाराणा राज सिंह का शासनकाल स्वर्ण काल कहलाता है। ठीक है, इस शैली का जो उद्गम और महाराणा जो राज सिंह का जो काल रहा है नाथ द्वारा शैली के लिए, वो स्वर्ण काल रहा है। महाराजा राज सिंह द्वारा नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी की मंदिर की स्थापना के साथ ये शैली की शुरुआत हुई थी। ठीक है, ये मैंने आपको बताया था कि महाराजा राज सिंह, जो राज सिंह है, राज सिंह द्वारा नाथ द्वारा के अंदर श्रीनाथ जी की मंदिर की स्थापना की गई थी और राज सिंह द्वारा वृंदावन से ये जो मूर्ति है श्रीनाथ जी की मूर्ति लेकर आए थे नाथ द्वारा के अंदर। ठीक है, और उसी से ही इस जो मंदिर की स्थापना हुई और इस शैली का स्टार्ट हुआ। कौन सी शैली? नाथ द्वारा शैली का जो है वो शुरुआत हो गई थी। शैली की विशेषताएं क्या क्या है? केले के वृक्ष की प्रधानता है, गायों का मनो मनोरम चित्रांकन है, हरा पीला रंग है और देवताओं को आसमान में चित्रित प्रदर्शित किया गया है।
ठीक है, अब देखो ये शैली जो है रिलेट करती है श्री कृष्ण से। पिछवाई शैली है, वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है, श्रीनाथ में नाथ जी का मंदिर है। ठीक है, तो इसमें जो भी आपको चीज़ें देखने को मिलेगी वो श्री कृष्ण से रिलेटेड चीज़ें ही देखने को मिलेगी। जैसे केले की वृक्ष की प्रधानता, गायों का मनोरम, गायों से अधिक प्रेम था श्री कृष्ण जी को, तो गायों का मनोरम चित्रांकन मिलेगा, हरा पीला रंग मिलेगा और देवताओं के जो है वो यहाँ पे आपको चित्र देखने को मिलेंगे। ठीक है, उसके बाद जो इनके जो कलाकार हैं उन कलाकारों के नाम में भी आपको है ना देवताओं के नाम ही मिलेंगे, तो ये आपको याद रखने में बहुत ईजी होगा। जैसे कलाकार कौन से कलाकार हुए? नरोत्तम, नारायण, घासीराम, चतुर्भुज, खूबीराम, रेवाशंकर, पुरुषोत्तम, देवकृष्ण, हरदेव, हीरालाल। इस चित्र शैली में जो प्रधान था वो विष्णु विषय जो कौन सा है प्रधान विषय, कृष्ण लीलाओं का चित्रांकन करना। कृष्ण लीलाओं के चित्रांकन ही किए जाते थे। कौन सी शैली में? नाथ द्वारा शैली में। तो उनके कलाकारों के नाम याद रखना बहुत ईजी है फ्रेंड्स। देखिए, देख मैंने आपको पहले ही बता दिया कि भगवान के नाम के ऊपर ही इनके कलाकार के नाम है। तो नरोत्तम हो गया, नारायण हो गया, ठीक है, चतुर्भुज हो गया, उसके बाद पुरुषोत्तम हो गया, देवकृष्ण हो गया, हरदेव हो गया, हीरालाल हो गया, उदयराम, घासीराम, खूबीराम और रेवाशंकर। ठीक है, और इनका जो प्रधान विषय क्या था वो कृष्ण की लीलाओं का व्याख्या करना, या कृष्ण की लीलाओं की लीलाओं का व्याख्या करना या कृष्ण की लीलाओं लीलाएं का चित्रांकन करना ही इनका प्रमुख विषय रहा। तो अभी हमने क्या पढ़ा फ्रेंड्स, अभी हमने देखा है नाथ द्वारा शैली। ठीक है, तो नाथ द्वारा शैली का जो निर्माण है या विकास है या उद्भव है या उदय है वो कैसे हुआ है, वो उदयपुर और ब्रज शैली से हुआ है। ठीक है, इस शैली को आप वल्लभ शैली भी कह सकते हो। वल्लभ शैली कहने का रीज़न ये है क्योंकि ये यहाँ ये नाथ द्वारा में वल्लभ संप्रदाय की ये प्रमुख पीठ है, इसलिए इसको आप वल्लभ शैली भी कह सकते हो। ठीक है, इस शैली को पिछवाई शैली भी कहा जाता है। शैली का जो विकास है वो महाराणा राज सिंह के समय से हुआ और महाराणा राज सिंह ने नाथ द्वारा राजसमंद में श्रीनाथ मंदिर की स्थापना की थी। और श्रीनाथ मंदिर की जब स्थापना की तो ये जो मूर्ति है ये वृंदावन से लेकर आए थे। और ये जो मंदिर है श्रीनाथ जी का मंदिर, ये वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है या वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख मंदिर भी है। ठीक है, महाराजा राज सिंह ने श्रीनाथ जी के मंदिर की स्थापना की और इस शैली, ये जो नाथ द्वारा शैली है वो स्टार्ट हो गई। यहाँ पे शैली की विशेषताएं क्या-क्या है? केले के वृक्ष की प्रधानता है, गायों का मनोरम चित्रांकन है, हरा पीला रंग है, देवताओं का आसमान में चित्रण दिखाया गया है। कलाकार कौन है? नरोत्तम, नारायण, घासीराम, चतुर्भुज, खूबीराम, रेवाशंकर, देव पुरुषोत्तम, देवकृष्ण, हरदेव और हीरालाल, ये इनके कलाकार हैं। ठीक है, इस चित्र शैली का जो प्रधान विषय है वो क्या है? कृष्ण की लीलाओं का चित्रण करना। कृष्ण, श्री कृष्ण जी है उनकी लीलाओं का चित्रांकन कर ही करते थे ये लोग। फिर आते हैं देवगढ़ शैली। फिर हम बात करेंगे फ्रेंड्स देवगढ़ शैली की। देवगढ़ शैली में क्या होता था? इस शैली का विकास देवगढ़ ठिकाने वर्तमान में राजसमंद जिले में है, ठीक है, देवगढ़ ठिकाने में हुआ था। इस शैली का जो विकास है वो देवगढ़ ठिकाने में हुआ था। देवगढ़ ठिकाना वर्तमान में राजसमंद जिले में आता है। विक-, विकास में देवगढ़ के जो रावत चुंडावत है इनका प्रमुख योगदान रहा। किसका? रावत जो चुंडावत है इनका जो प्रमुख योगदान रहा। इस शैली में पीले रंग की प्रधानता थी। इस शैली को प्रकाश में जो डॉक्टर श्रीधर अंधारे, श्रीधर अंधारे लेकर आए थे, इस शैली को जो प्रकाश में लेकर आए, जो जिस जिन्होंने इस शैली का व्याख्या किया वो कौन थे? डॉक्टर श्रीधर अंधारे थे, ठीक है। इस शैली में जोधपुर, जयपुर, उदयपुर तीनों शैलियों के गुण देखने को मिलते हैं। कलाकार है बैजनाथ और चोखा, ठीक है। देवगढ़ शैली के जो कलाकार है वो कलाकारों के नाम थोड़े अटपटे हैं, जैसे उनका नाम है बैजनाथ और चोखा, ठीक है। तो देवगढ़ शैली, देवगढ़ शैली के बारे में हमने पढ़ लिया कि देवगढ़ शैली का जो विकास है ये ध्यान रखो। पहले तो विकास किसके काल में? रावत चुंडावत के काल में, ठीक है। पीले रंग की प्रधानता थी। ये पूछा जाता है कि कौन से रंग की प्रधानता थी और किसके शासनकाल में, तो शासनकाल किसका हो गया? जो देवगढ़ ये रावत चुंडावत के शासनकाल में, ठीक है, रावत चुंडावत के शासनकाल में। और जो कलर कौन सा था वो पीला कलर था, ठीक है। और प्रकाश में कौन लेकर आए थे? वो लेकर आए थे डॉक्टर श्रीधर अंधारे, डॉक्टर श्रीधर अंधारे जी लेकर आए थे, ठीक है। इस शैली में जोधपुर, जयपुर और उदयपुर तीनों शैलियों का गुण देखने को मिलेगा, जोधपुर का भी, जयपुर का भी और उदयपुर का भी, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना है। ये शैली जो है, इस शैली में आपको जोधपुर, जयपुर और उदयपुर तीनों शैलियों का मिश्रण मिलेगा आपको। किस शैली के अंदर? देवगढ़ शैली के अंदर, ठीक है। कलाकार कौन है? बैजनाथ और चोखा। अब हम आते हैं नेक्स्ट चावंड शैली। कौन सी है? चावंड शैली। अभी हम कौन सी शैली पढ़ रहे हैं? मेवाड़ शैली हम पढ़ रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। मेवाड़ शैली के ये उपशैलियां हैं। चावंड शैली, इस शैली का जो उद्गम है वो महाराणा प्रताप के समय हुआ। चावंड किसकी राजधानी थी? महाराणा प्रताप की राजधानी थी। तो इस शैली का उद्गम भी महाराणा प्रताप के समय हुआ। प्रताप के जो पुत्र थे महाराणा अमर सिंह के समय इस शैली का स्वर्ण काल रहा, ठीक है। महाराणा अमर सिंह जी जो थे उस समय इस शैली का स्वर्ण काल रहा। और इसका जो स्टार्ट कब हुआ था? महाराणा प्रताप के समय ये स्टार्ट हुआ था। कलाकार कौन है इनके? नसीरुद्दीन, ठीक है। और प्रमुख ग्रंथ है रागमाला। जो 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 रागमाला किसने बनाया था, चित्रित किया था? नसीरुद्दीन ने चित्रित किया था, ठीक है। चावंड शैली बहुत ईजी है, याद हो गया होगा अब आपको। चावंड शैली का जो उद्गम है वो महाराणा प्रताप के समय हुआ था। किसके समय? महाराणा प्रताप के समय। और प्रताप के पुत्र कौन थे? महाराणा अमर सिंह। और अमर सिंह के समय जो है चावंड शैली जो है वो उसका स्वर्ण काल कहा जाता है, गोल्डन टाइम कह सकते हो आप उसको, ठीक है। इसके जो कलाकार है चावंड शैली के वो है अमर सिंह जी, ठीक है, सॉरी नसीरुद्दीन जी। नसीरुद्दीन ने कौन सा ग्रंथ कौन सा ग्रंथ चित्रित किया? रागमाला चित्रित किया। ये रागमाला जो है चावंड शैली का प्रसिद्ध चित्र है।
फिर हम बात करते हैं शाहपुरा, शाहपुर शैली। शाहपुर के मंदिरों और भवनों में उपलब्ध भित्ति चित्रण में फड़ चित्रण प्रसिद्ध है। शाहपुरा में कौन सा चित्रण? फड़ चित्रण प्रसिद्ध है, ठीक है। फड़ परिवार में फड़ चित्रण की ख्याति प्राप्त होती है, ठीक है। फड़ परिवार में जो ख्याति प्राप्त है, फड़ परिवार जो है, फड़ परिवार फड़ चित्रण बनाने में विख्यात है, मतलब प्रसिद्ध है, उनके द्वारा ही बनाया जाता है। कौन सी शैली की बात कर रहे हैं हम? शाहपुरा शैली। शाहपुरा के मंदिरों और भवनों में उपलब्ध जो भित्ति चित्र है, भित्ति चित्रों में फड़ चित्रण बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। और ये किसके द्वारा? फड़ परिवार द्वारा फड़ चित्रण बनाया जाता था, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये जो अभी हमने एक, एक शैली कंप्लीट हो गई हमारी, वो है जो मेवाड़ शैली को अभी हमने देख लिया है पूरा। मेवाड़ शैली के जो जो उप शैली आती है उन सबको हमने देख लिया। तो मेवाड़ शैली के अंदर हमने सबसे पहले पढ़ा है उदयपुर शैली। उदयपुर शैली में प्रारंभिक चित्र गुजरात शैली के मिश्रण थे, ठीक है। और जो उदयपुर शैली का जो स्वर्णकाल रावल तेज सिंह के समय था, ठीक है, रावल तेज सिंह के समय से ये प्रसिद्ध हुआ। उसके बाद हमने पढ़ा कि अब महाराजा जगत सिंह प्रथम के काल को आपने क्या कहा है? स्वर्ण काल कहा है, गोल्डन टाइम कहा है। फिर हमने इसमें पढ़ा नेक्स्ट नाथ द्वारा शैली। नाथ द्वारा शैली के अंदर महाराजा रा-, राज सिंह का जो काल था वो स्वर्ण काल कहलाया, ठीक है। उन्होंने यहाँ पे मंदिर की स्थापना की थी और इस शैली में उदयपुर और ब्रज शैली का आपको मिश्रण देखने को मिलेगा। और जो इनके कलाकार हैं नाथ द्वारा शैली के, वो जो कलाकार हैं उनके जो नाम है वो सब देवताओं के नाम से रिलेटेड है। नरोत्तम, नारायण, घासीराम, चतुर्भुज, रेवाशंकर, पुरुषोत्तम, देवकृष्ण, हरदेव और हीरालाल, ठीक है। फिर हमने बात करी देवगढ़ शैली की। देवगढ़ शैली में हमें क्या मिलता है कि इसमें मिश्रण है जोधपुर, जयपुर और उदयपुर, तीनों शैलियों का हमें गुण देखने को मिलता है। कलाकार है बैजनाथ और चोखा। फिर हम बात करते हैं चावंड शैली की। चावंड शैली में का जो उद्गम महाराणा प्रताप के समय से हुआ और जो स्वर्णकाल है वो है महाराणा अमर सिंह के समय। कलाकार थे नसीरुद्दीन और जो प्रमुख ग्रंथ था इनका था वो है रागमाला। फिर हमने पढ़ा शाहपुरा शैली। शाहपुरा शैली के जो प्रसिद्ध चित्र है वो फड़ चित्रण प्रसिद्ध है। और फड़ चित्रण कौन बनाते थे? फड़ परिवार द्वारा फड़ चित्रणों का बनाया जाता था उन, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे जो हमारी दूसरी शैली है वो है मारवाड़ शैली। कौन सी? मारवाड़ शैली। देखो फ्रेंड्स, मेरा जो लॉजिक रहता है कि खाली आपको पढ़ाना नहीं है, पढ़ाने के साथ में मैं आपको जो ये टॉपिक है वो याद भी करा दूँ। आपने अगर मुझे टाइम दिया है, आप इस वीडियो को देख रहे हो, तो मैं आपका टाइम बिल्कुल ही वेस्ट नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ कि आप इस टॉपिक को उसी टाइम पे याद कर लो, ठीक है। जब आपको ये वीडियो कंप्लीट हो जाए तब आप अपने अगर आंख बंद करके सोचोगे तो आपके माइंड में ये सारी चीज़ें घूमेगी, ठीक है। तो और आपको ये टॉपिक उसी टाइम याद हो जाएगा।
तो हम अब बात करेंगे फ्रेंड्स उदयपुर मारवाड़ शैली की। मारवाड़ शैली के अंदर सबसे पहला आता है जोधपुर शैली। जोधपुर शैली के अंदर क्या आएगा कि स्वतंत्र विकास जो है जोधपुर शैली का जोधपुर के शासक राव मालदेव के समय हुआ। किसके समय? राव मालदेव के समय हुआ था। जोधपुर शैली का जो विकास राव मालदेव के समय हुआ। महाराजा जसवंत सिंह के काल को जोधपुर शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है। ठीक है, मैंने एक इसमें जो आप देख रहे हो मेरे जो नोट्स हैं वो बहुत सटीक हैं, केवल पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें ही मैंने इसके अंदर लिखी है और उन्हीं चीज़ों को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, मैं दूसरे किसी भी चैनल की तरह इधर उधर की बात नहीं करता फ्रेंड्स, सीधा ही मैं टॉपिक के ऊपर आता हूँ और मैं टॉपिक को पहले लिख के इसलिए रखता हूँ कि अगर मैं आपके सामने टॉपिक लिखूँगा तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम कंजप्शन होगा। ठीक है, अब मैं धीरे धीरे क्या कर रहा हूँ कि ये सारा टॉपिक अगर लिखा हुआ है तो मैं आपको केवल ये टॉपिक याद कराने की कोशिश कर रहा हूँ, तो अगर इसी ड्यूरेशन के अंदर ये टॉपिक आपको याद हो जाएगा। ठीक है, इसके जो पीडीएफ फाइल है वो भी मैं आपको इस इस जो वीडियो के साथ में शेयर कर दूंगा, जिससे क्या होगा कि आप वो पीडीएफ डाउनलोड कर लोगे और पेपर के टाइम में केवल आपको उसको क्विक रिव्यू ही करना पड़ेगा। ठीक है, तो अब हम क्या देख रहे हैं, जोधपुर शैली। जोधपुर शैली का जो विकास है वो राव मालदेव के समय हुआ। महाराजा जसवंत सिंह के काल को जोधपुर शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है। प्रथम चित्रण जो था उत्तरा उत्तराधान सूत्र जो है चोखे के महल में चित्रित है। कौन से महल में? चोखे के महल में चित्रित है। कौन सा? उत्तराधान सूत्र। ये जोधपुर शैली का प्रथम चित्र है। तो जोधपुर शैली का विकास कैसे कब हुआ? राव मालदेव के समय हुआ। ठीक है, और राव महाराजा जसवंत सिंह जो थे उनके समय जोधपुर शैली का स्वर्ण काल था। इनका प्रथम चित्र उत्तराधान सूत्र है। पीले रंग की प्रधानता है और आम वृक्ष पशु पक्षियों में ऊंट और कौवे का चित्र चित्रांकित किया गया है। ठीक है, जोधपुर शैली में पीले रंग की प्रधानता है, आम के वृक्ष, पशु पक्षियां, ऊंट और कौवे को चित्र चित्रित किया गया है। क्लियर है फ्रेंड्स, ये आपको समझ में आ गया। अब तो मारवाड़ शैली की हम बात कर रहे हैं। मारवाड़ में हम जोधपुर शैली के बारे में पढ़ रहे हैं। जोधपुर शैली का विकास या स्वतंत्र विकास कब हुआ? राव मालदेव के समय हुआ। ठीक है, राव जोधा ने जोधपुर दुर्ग की स्थापना की थी और जोधपुर दुर्ग की नींव किसने रखी है? हमारी राजस्थान की लोक देवी करणी माता जी ने जोधपुर जो नींव है, जोधपुर जो मेहरानगढ़ है जोधपुर के अंदर, उसकी नींव रखी थी। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं महाराजा जसवंत सिंह। महाराजा जसवंत सिंह के समय जो है जोधपुर शैली का स्वर्ण काल रहा है। किसके समय? महाराजा जसवंत सिंह के समय। ठीक है, प्रथम चित्र जो है ग्रंथ वो कौन सा है? उत्तराधान सूत्र। ये प्रथम चित्र है। पीले रंग की प्रधानता है। आम वृक्ष और पशु पक्षियों में ऊंट और कौवे को चित्रित किया गया है। क्लियर है फ्रेंड्स। जोधपुर शैली के जो विषय हैं वो कौन कौन से हैं? मूमल, निहालदे, ढोला मारू, कल्याण रागिनी, रूपमती, रूपमती, फिर है बहादुर, रसिक प्रिया, पंचतंत्र, कामसूत्र और सूरसागर, ठीक है। ये जो है जोधपुर शैली की जो विषय है वो विषय है, मतलब जोधपुर शैली की जो चित्र है वो आपको इसी से रिलेटेड मिलेंगे। किससे? मूमल से रिलेटेड, निहाल दे, ढोला मारू, कल्याण रागिनी, रूपमती, उसके बाद रसिक प्रिया, पंचतंत्र, कामसूत्र और सूरसागर। जो जोधपुर शैली है वो इन्हीं के इर्द गिर्द घूमते हुए आपको दिखाई देगी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके इनके जो कलाकार हैं वो कौन-कौन से हैं? किशन सिंह भाटी, शिवदास भाटी, रतन जी भाटी, दालचंद्र, फैज अली, फैज अली, फिर भाटी नारायण दास, उसके बाद एक काला और रामू। ये जो है इनके चित्रकला कलाकार हैं। कौन कौन? किशन दास, शिवदास, रतन जी। किशन दास, शिवदास, रतन जी, उसके बाद है दालचंद्र, भाटी नारायण दास, फैज अली, काला और रामू। फिर है रागमाला सेट। रागमाला सेट था इसके अंदर एक, वो वीर जी कलाकार द्वारा प्रसिद्ध है, ठीक है। ये प्रसिद्ध चित्र है, किसके द्वारा? वीर जी कलाकार जो थे उनके द्वारा चित्रित है ये। कौन सा? रागमाला सेट। मारवाड़ शैली का जो स्वतंत्र रूप उदय महाराज अजीत सिंह के काल में हुआ था। जो मारवाड़ शैली है उसका स्वतंत्र रूप कब हुआ? उदय महाराज अजीत अजीत सिंह के समय, ठीक है। पुरुष चित्र में क्या था? इनके जो पुरुषों का चित्र होता था कैसा होता था? शौर्यवान, बड़ी आंखें, लंबा कद, गठीला बंद बदन और मोतियों की मोतियों का माला होता था, ठीक है। जो पुरुषों के चित्र बनते थे ना जोधपुर चित्र शैली में, वो कैसे होते थे? शौर्यवान होते थे, उनकी आंखें बड़ी होती थी, उनका जो कद है वो बहुत लंबा होता था, बदन गठीला होता था, मतलब हष्ट पुष्ट होते थे और मोतियों की माला पहनते थे जो पुरुष होते थे। अब जो स्त्रियां होती थी उनके चित्र कैसे बनते थे? मध्यम कद के, बादाम की जैसे आंखें होती थी, मध्यम कद के होते थे, गठीला बदन होता था, लंबी एवं पतली उंगलियां होती थी, ठीक है। तो ये जो है जो विशेषता ये किसकी है? जोधपुर शैली की है। तो अभी हमने क्या पढ़ा है जोधपुर शैली के बारे में, तो हम एक इसको क्विक रिव्यू कर लेते हैं तो हमें ये जोधपुर शैली याद हो जाएगा। अभी हम पढ़ रहे हैं मारवाड़ शैली का पार्ट। अभी हमने मेवाड़ पढ़ लिया है, हम मारवाड़ को देख रहे हैं। मारवाड़ के अंदर हम जोधपुर शैली को देख रहे हैं। जोधपुर शैली का स्वतंत्र विकास जोधपुर के जो शासक थे वो राव मालदेव के समय हुआ और जो स्वर्ण काल कहा जाता है वो जसवंत सिंह के काल को स्वर्ण काल कहा जाता है। प्रथम चित्र हमें कौन सा मिला है? उत्तराधान सूत्र जो है प्रथम चित्र हमें मिला है। पीले रंग की यहाँ पे प्रधानता थी। जो जोधपुर चित्र शैली है उसके जो विषय हैं वो किसके, कौन कौन से टॉपिक के ऊपर ये बनाया गया है? वो है मूमल, वो निहाल दे, ढोला मारू, कल्याण रागिनी, सूरसागर, पंचतंत्र, रसिक प्रिया, कामसूत्र। इन सब चीज़ों को इन सब चीज़ों को देखते हुए ही ये इन सब चीज़ों की इर्द गिर्द घूमता है जोधपुर शैली का चित्र चित्रकला, ठीक है। फिर कलाकार कौन है? किशन सिंह भाटी, शिवदास भाटी, रतन सिंह जी, नारायण दास, काला और रामू, ठीक है। रागमाला सेट वीर जी कलाकार द्वारा चित्रित है, ये बहुत प्रसिद्ध चित्रकला है रागमाला सेट, ठीक है। मारवाड़ शैली का स्वतंत्र रूप जो है वो महाराजा अजीत सिंह के काल को आप जो स्वतंत्र काल कह सकते हो, ठीक है। उसके बाद पुरुषों के चित्र कैसे होते थे? पुरुष शौर्यवान होते थे, उनकी आंखें बड़ी होती थी, लंबा कद होता था, गठीला बदन होता था, मोतियों की माला पहने हुए थे। और स्त्रियां मध्यम कद की, आंखें जो है स्त्रियों की वो कैसे होती थी? बादाम की तरह होती थी, उंगलियां जो है पतली और लंबी होती थी। क्लियर है फ्रेंड्स? अब हम बात करेंगे बीकानेर शैली की। बीकानेर शैली मारवाड़ शैली का एक भाग है। बीकानेर शैली सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ जो है भागवत पुराण माना जाता है, ठीक है। सबसे जो प्राचीन चित्रित ग्रंथ वो कौन सा है? भागवत पुराण, वो बीकानेर का है। महाराजा राज सिंह के समय चित्रित किया गया था, ठीक है। महाराजा राय सिंह, राज सिंह नहीं राय सिंह, महाराजा राय सिंह के समय चित्रित था कौन सा? भागवत पुराण। ये सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ माना जाता है। महाराजा अनूप सिंह का जो काल है वो स, वो गोल्डन टाइम माना जाता है महाराजा अनूप सिंह का। महाराजा राय सिंह के समय हमें कौन सा चित्र मिला? भगवत पुराण, भागवत पुराण मिला। और महाराजा अनूप सिंह के काल को आप गोल्डन टाइम कह सकते हो। इस शैली के विकास में उस्ता कला व मथेरन परिवार का महत्वपूर्ण योगदान रहा, ठीक है। उस्ता कला और मथेरन परिवार का जो है इस शैली में क्या विशेष यो महत्वपूर्ण योगदान रहा। बीकानेर शैली में मुगल शैली व दक्षिण शैली से प्रभावित रही, ठीक है। बीकानेर जो शैली है, चित्रकला की जो शैली है, उसमें मुगल शैली और दक्षिण शैली का जो है प्रभाव देखने को आपको मिलेगा। बीकानेर शैली के जो अंतर्राष्ट्रीय कलाकार हैं वो है उस्ता हिसामुद्दीन व मैथेरन कलाकार, मैथेरन कलाकार में मुन्ना लाल हुए हैं, ठीक है। इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय कलाकार हुए हैं बीकानेर शैली के, कौन? उस्ता हिसामुद्दीन व मैथेरन कलाकार में मुन्ना लाल हुए हैं। ये अंतर्राष्ट्रीय कलाकार हैं बीकानेर के, ठीक है। इनका नाम ध्यान रखना आप, उस्ता हिसामुद्दीन और मैथेरन कलाकार में मुन्ना लाल। यहाँ के चित्रकार अपने चित्र के नाम व डेट लिखते थे, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको आप स्टार बना लो। ऐसा कोई भी चित्रकला नहीं मिलेगा, केवल जो यहाँ के चित्रकार थे, यहाँ का मतलब बीकानेर शैली, मारवाड़ के बीकानेर शैली के अंदर जो भी चित्र चित्रित हुए हैं वो चित्रकार अपना नाम और उनका जो डेट है, कौन सी डेट को उन्होंने लिख, वो भी इस चित्र के अंदर लिखते थे। कौन सी डेट को प्रकाशित हुआ है या कौन सी डेट को उन्होंने रचना की है, वो दोनों चीज़ें इसमें लिखते थे।
पीले रंग की सर्वाधिक सर्वाधिक प्रयोग किया गया है। ऊंट, घोड़े और सरस तो सरस ऊंट, घोड़े, सरस तोता का चित्रित चित्रण मिलेगा आपको। कलाकार कौन है? रामलाल, अली राजा हसन, हामिद रुकमुद्दीन। ठीक है, कलाकार रामलाल, अली राजा हसन और हामिद रुकमुद्दीन। राय सिंह जो थे उन्होंने मुगल कलाकारों से प्रभावित होकर उनमें से कुछ को अपने साथ लेकर आए थे। उस्ता अली राजा व रुकुमुद्दीन थे। ठीक है, अपने साथ लेकर आए। उनमें से कौन है? उस्ता अली राजा और रुकुमुद्दीन जो है ये मुगल कलाकार हैं और ये इनसे प्रभावित हो गए थे। कौन? राय सिंह, और इनको ये बीकानेर लेकर आए थे। गज सिंह जो है बीकानेर राज दरबार में मुख्य चित्रकार जो लाहौर से लेकर आए गए हैं। ठीक है, गज सिंह, गज सिंह कहाँ पे थे? बीकानेर राज दरबार में थे और इनको ये कहाँ से लेकर आए थे? चित्र मुख्य चित्रकार हैं जो लाहौर से आए थे। ठीक है, फिर बात करते हैं महाराज डूंगर सिंह। महाराज डूंगर सिंह इनके शासनकाल में मुगल शैली का प्रभाव क्या हो गया? कम होने लगा। ठीक है, महाराज डूंगर सिंह के समय जो है मुगल शैली का प्रभाव बहुत ही ज़्यादा कम होने लग गया। उसके बाद हम बात करते हैं पुरुष। बीकानेर शैली में जो पुरुष की आकृति होती थी वो कैसे होती थी? पुरुष की आकृति उग्र होती थी, ऊंची पगड़ी पहनते थे, हाथ में भाला लिए हुए होते थे। ठीक है, आकृति इनकी उग्र होती थी, ऊंची पगड़ी होती थी और हाथ में भाला लिए हुए थे। स्त्रियों की आकृति कैसी होती थी? लंबी नाक होती थी, पतले उदर होते थे और तंग चोली होती थी और मूर्तियों के मोतियों का आभूषण पहनते थे और पारदर्शी ओढ़नी होती थी, मोतियों के आभूषण पहनते थे। ये किसकी कला, ये कैसे होते थे? स्त्रियों के जो चित्र होते थे वो इस टाइप के होते थे। ठीक है, तो ये बीकानेर चित्र शैली कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स, हमने इसको पूरा देख लिया है। अब हम एक बार इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं जिससे हमें याद हो जाए कि प्राचीन चित्र बीकानेर शैली का कौन सा है? भागवत पुराण। और ये किसके समय का है? ये राय सिंह के समय का है। बीकानेर शैली का गोल्डन टाइम अनूप सिंह का काल है। कौन सा? महाराजा अनूप सिंह के काल को बीकानेर का गोल्डन टाइम कहा जाता है, बीकानेर शैली का गोल्डन टाइम कहा जाता है। ठीक है, ये बीकानेर शैली में आपको दो चीजें मिलेगी, एक तो उस्ता कला और एक मथेरन कला मिलेगी। ठीक है, उस्ता कला मिलेगी और मथेरन कला मिलेगी। और बीकानेर शैली में आपको मुगल शैली का प्रभाव देखने को मिलेगा। ठीक है, बीकानेर शैली के जो अंतर्राष्ट्रीय कलाकार हैं वो कौन है? उस्ता हिसामुद्दीन और मथेरन कला में मुन्ना लाल जी। ठीक है, यहाँ के चित्रकार अपने चित्र में अपना नाम और डेट दोनों चीजें लिखते थे। पीले रंग की सर्वाधिकता थी। ऊंट, घोड़े, सरस तोतों का जो है चित्र चित्रित है। कलाकार कौन कौन है? रामलाल, अली राजा हसन, हामिद रुकमुद्दीन। ठीक है, राय सिंह जो है मुगल कलाकारों से प्रभावित होकर ये उनको अपने साथ लेकर आए थे। वो अपने साथ किसको लेकर आए थे? अस्ता, उस्ता अली राजा को और रुकुमुद्दीन जो थे वो, वो ये दोनों को ये लेकर आए थे। कौन? हमारे जो राजा थे राय सिंह जी। राय सिंह जी जो मुगल कलाकार से प्रभावित हो गए थे इसलिए इनको साथ में लेकर आए। गज सिंह जी थे एक कलाकार है ये।
ये लाहौर से आए थे और बीकानेर के राज दरबार के मुख्य कलाकार थे। कौन? गज सिंह। महाराज जो डूंगर सिंह जी आए बाद में, डूंगर सिंह के काल में क्या हुआ, मुगल शैली का जो है प्रभाव कम होने लग गया था। यहाँ पे पुरुषों की आकृति कैसे होती थी? आकृति उग्र होती थी, ऊंची पगड़ी पहनते थे और हाथ में भाला लिए हुए रहते थे हमेशा, ठीक है। और स्त्रियों की आकृति कैसी होती थी? लंबी नाक, पतले उदर और मोतियों की माला, पारदर्शी ओढ़नी और तंग चोली पहनते थे, ठीक है। तो ये हो गया बीकानेर शैली कंप्लीट। अब हम बात करेंगे फ्रेंड्स किशनगढ़ शैली की। किशनगढ़ जो शैली है उसको प्रकाश में लाने का जो श्रेय है वो एरिक डिक्सन व फयाज अली को है। एरिक डिक्सन और फयाज अली जो थे, इन दोनों ने मिलकर किशनगढ़ शैली को प्रकाश में लेकर आए। इसमें जो थे बनी ठनी किशनगढ़ शैली की ही देन है, ठीक है। बनी ठनी जो है वो किशनगढ़ शैली की देन है। इस बनी ठनी से रिलेटेड अगर आपको क्वेश्चन सर्च करोगे तो हर एग्जाम में बनी ठनी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आता ही आता है। बनी ठनी किस शैली से रिलेटेड है? किशनगढ़ शैली से रिलेटेड है, ठीक है। बनी जो किशनगढ़ शैली है उसको प्रकाश में लाने का श्रेय किसको जाता है? एरिक डिक्सन को और फयाज अली को जाता है। बनी ठनी चित्र को एरिक डिक्सन ने भारतीय मोनालिसा कहा है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लो फ्रेंड्स। बनी ठनी जो चित्र है इसको एरिक डिक्सन ने भारत की जो मोनालिसा कहा है। बनी ठनी भक्त नागीरदास सावन सिंह की जो प्रेयसी थी और किशनगढ़ शैली का स्वर्ण काल जो है वो महाराज सावन सिंह के समय को ही कहा जाता है, ठीक है। बनी ठनी है जो भक्त नागीरदास जो है या सावन सिंह, इनका नाम था सावन सिंह, इनकी प्रेयसी थी और उन्हीं का ये चित्र है और उन्हीं को ही बनी ठनी के चित्र को ही एरिक डिक्सन ने भारतीय मोनालिसा कहा है। और किशनगढ़ शैली का जो स्वर्ण काल है वो कौन सा है? सावन सिंह के समय को ही आप इसका गोल्डन टाइम कह सकते हो। भारत सरकार के जो डाक विभाग है, डाक विभाग द्वारा फिफ्थ मई 1973, पाँच मई 1973 को बनी ठनी चित्र पर डाक टिकट जारी किया गया था। क्या? बनी ठनी पर डाक टिकट जारी किया गया। पुरुष की आकृति कैसे होती थी इनकी? छरहरा बदन होता था, पतले होते थे, लंबा होता था और कमर में दुपट्टा होता था। ये तो पुरुष की आकृति हो गई। फिर हम इसमें बात करते हैं स्त्री की आकृति। तो स्त्री की आकृति कैसी होती थी? लंबी नाक, कमल, कमर व खंजर के समान जो इनकी आंखें होती थी, पारदर्शी आंचल और नकुली चिबुक होता था, ठीक है। जो ठोड़ी होती थी इनकी वो नुकुली होती थी। तो स्त्रियों की आकृति कैसी होती थी? लंबी नाक, कमल, कमल व खंजर, खंजर के समान आंखें, ठीक है, कमल या खंजर के समान आंखें और पारदर्शी आंचल होता था। जो इसके चित्रकार थे वो कौन है? निहाल चंद्र, अमरचंद्र, सीताराम, बदन सिंह, भंवरलाल और नानक राम, ठीक है, भंवरलाल और नानक राम ये इसके चित्रकार थे।
कौन से रंग का उपयोग किया गया? गुलाबी व सफेद रंगों की प्रधानता थी इसके अंदर, ठीक है। इसमें जो प्रमुख चित्र हैं वो कौन-कौन से हैं? दीपावली का दीपावली का चित्र, चांदनी रात, भगत भगवत पुराण, रामायण, कृष्ण लीला, रामलीला, प्रेमालाप करते हुए राधा कृष्ण के जो चित्र हैं वो इसके इंपॉर्टेंट है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये कंप्लीट हो गया है किशनगढ़ शैली। एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। किशनगढ़ शैली को प्रकाश में लाने का जो श्रेय है वो एरिक डिक्सन और फयाज अली को जाता है। एरिक डिक्सन और फयाज अली ने मिलकर ही किशनगढ़ शैली को उजागर किया था, ठीक है। बनी ठनी जो चित्र है वो किशनगढ़ शैली की ही देन है, मतलब बनी ठनी जो चित्र चित्रकला है वो किशनगढ़ शैली से रिलेटेड है, ठीक है। बनी ठनी चित्र को एरिक डिक्सन ने भारतीय मोनालिसा कहा है। बनी ठनी जो है भक्त नागीरदास की जो है वो प्रेयसी प्रियसी थी, ठीक है। किशनगढ़ शैली का जो स्वर्ण काल है वो सावन सिंह के समय का ही है और भारत सरकार द्वारा बनी ठनी चित्र पर पांच डाक टिकट जारी की गई थी। कब? 5 मई 1973 को, ठीक है। पुरुष आकृति कैसा था? छरहरा बदन था, पतले लंबे और कमर में क्या दुपट्टा लगाते थे, ठीक है। और स्त्रियों की आकृति कैसी होती थी? लंबी नाक होती थी और कमल व खंजर के समान आंखें होती थी। इनके चित्रकार कौन होते थे? निहाल चंद्र, अमर चंद्र, सीताराम, बदन सिंह, भंवरलाल और नानक राम, ठीक है। गुलाबी और सफेद रंगों की प्रधानता थी इसके अंदर। प्रमुख चित्र है, इसमें आप प्रमुख चित्र ये ध्यान रखना, कृष्ण की लीलाएं, रामलीला और प्रेमालाप करते हुए राधा कृष्ण के जो चित्र हैं यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। यस फ्रेंड, तो हम एक बार किशनगढ़ जो शैली है उसको देख लेते हैं, जिससे अभी हमने जो अभी पढ़ा है वो हमें याद हो जाएगा। तो किशनगढ़ शैली को जो प्रकाश में लाने का जो श्रेय है वो किसको जाता है? वो एरिक डिक्सन और फयाज अली को जाता है। एरिक डिक्सन ने जो बनी ठनी चित्रकला थी उसको भारत की मोनालिसा कहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि भारत की मोनालिसा किसने कहा है, तो आपको लिखना है एरिक डिक्सन ने कहा है। किसको? बनी ठनी चित्र को भारत के मोनालिसा, मोनालिसा, ठीक है। बनी ठनी जो है भक्त नागीरदास सावंत जी की क्या थी? प्रेयसी थी। और जो है जो किशनगढ़ शैली है वो किशनगढ़ शैली का स्वर्ण काल महाराजा सावंत सिंह के समय को कहा जाता है, ठीक है। एक चीज़ ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी स्टार मार्क कर लो आप, इसको भी ध्यान रखना है फ्रेंड, कि भारत सरकार ने भारत सरकार के डाक विभाग द्वारा बनी ठनी चित्र पर डाक टिकट जारी की गई थी 5 मई 1973 को, ठीक है। जो कलाकार है इनके वो कौन है? निहाल चंद, अमरचंद, सीताराम, बदन सिंह, भंवरलाल और नानक राम जी, ठीक है। अब हम बात करते हैं अजमेर शैली की। अजमेर शैली, इस शैली में जो चित्र में चित्रों में जोधपुर शैली का प्रभाव देखने को मिलेगा। अजमेर में आपको जोधपुर का प्रभाव देखने को मिलेगा। लाल, पीले, हरे, नीले व बैंगनी कलरों का प्रयोग किया गया है। चित्रकार कौन है अजमेर में? चांद खां, तैयब जी, राय सिंह, लाल जी भाटी, नारायण जी भाटी और एक महिला चित्रकार है वो है साहिबा। जो अजमेर शैली में एक महिला चित्रकार भी मिलेगी आपको जिसका नाम है साहिबा, ठीक है।
तो अजमेर शैली जो है इसमें जोधपुर शैली का प्रभाव देखने को मिलता है। लाल, पीले, हरे, नीले और बैंगनी कलरों का भी आपको प्रयोग मिलेगा। चित्रकार है चांद खां, तैयब जी, राय सिंह, लालजी भाटी और नारायण जी भाटी, ठीक है। उसके बाद जो महिला चित्रकार है वो है साहिबा। पुरुषों का आकृति कैसी थी? लंबा बदन था, गोल आंखें थी और राठौड़ी पगड़ी पहनते थे। और स्त्रियां कैसी थी? घने लंबे काले बाल थे, मेहंदी रचे हुए हाथ थे, सुनहरे रंगों का समायोजन था, ठीक है। ये अजमेर शैली की विशेषताएं हैं। मध्यकालीन जो था जिसमें अजमेर का कोई स्वामी, कोई स्थायी राजवंश नहीं न होने के कारण इस शैली का जो विकास कम हुआ। मध्यकालीन समय में जो है इसका विकास बहुत कम हुआ क्योंकि कोई स्थायी राजवंश नहीं था, ठीक है फ्रेंड। तो ये जो है अजमेर शैली कंप्लीट हो गई। छोटा सा ये ये बहुत इसमें क्या था, अजमेर शैली में आपको जोधपुर शैली का प्रभाव देखने को मिलता है। इसके चित्रकार है चांद खां, तैयब जी, राय सिंह और लालजी भाटी। एक चीज़ याद रखने की बात है कि अजमेर शैली में एक महिला चित्रकार भी थी जिसका नाम था साहिबा, ठीक है। पुरुषों की आकृति लंबा बदन था, गोल आंखें थी। स्त्रियों की आकृति लंबे घने बाल थे और मेहंदी रचे हुए हाथ थे इनके, ठीक है। और मध्यकालीन में इसका प्रभाव कम हो गया था क्योंकि यहाँ पे कोई भी स्थायी राजवंश ना होने के कारण यहाँ पे चित्र चित्र शैली का विकास कम हो पाया। फिर हम बात करते हैं नागौर शैली की। हम आते हैं हम नागौर शैली में। नागौर शैली का जो विकास है वो अट्ठारहवीं सदी के प्रारंभ में हुआ था, ठीक है। नागौर किले के महलों में भित्ति चित्रों का सजीवतापूर्वक अंकन देखा जा सकता है। नागौर किले है, नागौर किले के अगर महलों, नागौर किले व महलों के अंदर आप देखोगे तो भित्ति चित्रों का सजीविकता, सजीवतापूर्वक सजीवतापूर्वक अंकन आपको यहाँ पे देख सकते हो। कहाँ पे? नागौर शैली का। भित्ति चित्रों की सजावट का जो शैली है वो बख्त सिंह को जाता है। बादलमल जिसे अमर सिंह राठौड़ का महल भी कहा जाता है, ठीक है, उसके अंदर आपको ये सब चीज़ देखने को मिलेगी। नागौर शैली में पैदल, घुड़सवार व हाथियों पर सवार लोगों का चित्रण है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना, नागौर शैली के अंदर आपको पैदल चलते हुए, घुड़सवार और हाथियों के ऊपर बैठे हुए लोगों का जो है चित्र मिलेगा। जल विहार का चित्र जिसमें बारह स्त्रियों का विभिन्न प्रकार की तैरती हुई, स्नान करती हुई जो मुद्राएं हैं वो चित्रित है। बुझे हुए रंगों का प्रयोग किया गया है इस शैली के अंदर, ठीक है। नागौर शैली का जो विकास है फ्रेंड वो कब हुआ है? अठारहवीं सदी के प्रारंभ में हुआ था। नागौर किले या महलों में आपको भित्ति चित्र का जो संजीवता सजीविकता पूर्वक जो है अंकन देखने को मिलेगा। भित्ति चित्रों का जो सजावट का शैली किसको जाता है? बख्त सिंह को जाता है। यहाँ पे बादल महल है उसको अमर सिंह राठौड़ का महल भी कहा जाता है, ठीक है। नागौर शैली में पैदल, घुड़सवार और हाथियों पर सवार लोगों का चित्र देखने को मिलता है। जल विहार का भी चित्र है इसमें, जिसमें बारह स्त्रियों को विभिन्न प्रकार की जो तैरती हुई और स्नान करती हुई मुद्रा चित्रित है, उसको जल विहार का चित्र बोला गया है और बुझे हुए रंगों का प्रयोग किया गया है, ठीक है फ्रेंड्स।
अब हम चलते हैं जैसलमेर शैली में। जैसलमेर शैली एकमात्र ऐसी शैली है जिसमें बाहरी शैली को स्वीकार नहीं किया गया है, ठीक है। जैसलमेर के जो शासक थे हजराज, अखे सिंह एवं मूलराज प्रमुख संरक्षक रहे हैं किसको, जैसलमेर शैली की चित्रकला को संरक्षण करने में। तो ये एक एकमात्र शैली है जैसलमेर की शैली जिसमें बाहरी शैली को स्वीकार नहीं किया गया है और इसके शासक है हज-, हजराज, अखे सिंह और मूलराज, ठीक है। जैसलमेर में राज प्रसादों की जो शोभा, जो मूमल यहाँ का प्रमुख चित्र है, जो मूमल है वो यहाँ का प्रमुख चित्र है, किसका, जैसलमेर शैली का। पुरुषों की जो आकृति थी वो लंबे कद और दाढ़ी मूछ वाले चित्र हैं और स्त्रियों का यौवन यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है। तो ये है जैसलमेर शैली बहुत छोटी सी है। जैसलमेर शैली एकमात्र ऐसी शैली है जिसमें बाहरी शैली का प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके साथ पूछा जा सकता है कि बाहरी शैली का प्रभाव कौन सी शैली में नहीं है, तो आपको आंसर देना है फ्रेंड जैसलमेर शैली। जैसलमेर शैली के जो शासक थे वो थे हंसरा, ह-, हजराज, अखे सिंह और मूलराज थे, ठीक है। जैसलमेर शैली में जो प्रसिद्ध चित्र है वो है मूमल। मूमल यहाँ का प्रसिद्ध चित्र है। पुरुषों की आकृति कैसी थी फ्रेंड, लंबे कद थे, दाढ़ी मूछों वाले थे, ठीक है। और स्त्रियों का चित्र था, स्त्रियों का यौवन सुंदरता वाला चित्र दिखाया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये जो भा-, जो राजस्थान की ये चित्रकला के बारे में हमने पढ़ा है, अभी हमने इनमें दो स्कूल को देखा है, मेवाड़ स्कूल और मारवाड़ स्कूल को। अब हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है, अ, देखेंगे ढूंढाड़ स्कूल को देखेंगे हम इसमें, ठीक है, और हाड़ौती स्कूल को देखेंगे, ठीक है। अभी, अभी आज हमने क्या क्या पढ़ा है फ्रेंड्स, एक बार इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। आज हमने, अ, भा-, राजस्थान की चित्रशैली कैसे पनपी, उसका उद्गम, उसका विकास कैसे हुआ, उसके बारे में देखा, उसकी संस्थाएं कौन-कौन से हैं, संग्रहालय कौन-कौन से हैं, उनके बारे में देखा। फिर हमने इसको देखा कि राजस्थान चित्रकला को चार श्रेणियों, चार स्कूलों में बांटा गया है, वो कौन-कौन से थे, मेवाड़, मारवाड़, हाड़ौती और ढूंढाड़, ठीक है। फिर हमने उसमें से आज मेवाड़ और मारवाड़ जो, अ, शैली थी, स्कूल थी, उनके बारे में, उनकी जो उपशैलियाँ थी उनको हमने डिटेल में डिस्कस किया है। डिटेल में हमने क्या देखा है इसमें कि इनके कलाकार, इनके कलाकार कौन-कौन हैं, स्वर्ण काल कब रहा, गोल्डन टाइम कब रहा, कब ये प्रारंभ हुआ, और कौन सा जो चित्रकार है, ये कौन सा चित्र जो है इस स्कूल या इस उपशैली का प्रमुख चित्र है, ठीक है। तो आज हमने इन सब चीज़ों, इन सब टॉपिक को कवर किया है। जो मैं नेक्स्ट वीडियो आएगा हमारा, उसके अंदर जो ये ढूंढाड़ और मेवाड़ शैली को पढ़ेंगे और उसके बाद हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर, अ, डिस्कशन करेंगे। इस रिले-, इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उन सबको हम देखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो प्लीज़ आप इस, अ, मेरे, अ, चैनल को, Edu_Hub चैनल को लाइक कर लीजिए। Edu_Hub चैनल आप सर्च करेंगे तो आपको यूट्यूब में मिल जाएगा। आप इसको लाइक, अ, लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको इस टाइप के वीडियो मिलते रहेंगे, ठीक है। और, अ, आप इस वीडियो को शेयर भी करें, जो, जो भी स्टूडेंट्स हैं, पढ़ने वाले बच्चे हैं, उनको आप ये वीडियो भेजें, जिससे वो ये चीज़ देख के अपना जो पेपर जब वो देंगे तो बहुत अच्छे से जो है वो क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन जो आएंगे वो सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के लिए क्लोज करते हैं। Thank you so much, have a nice day.